डैड, मुझे भी प्यार चाहिए पर यह बात आप नहीं समझ सकती है, मैम अब समझ आई शिंचैन, चिंता मत करो बेटा तुम्हारी ममा तुम्हें भूली नहीं है आज अपने मॉम डैड के पास जाना और उनके साथ वक्त बिताना तब तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारे मॉम डैड तुम्हें भूले नहीं ओ हाँ, और ये ड्रॉइंग में उन्हें दिखाना जो तुम्हें आज बनाई है हो सकता है कि काम बन जाए, क्यों है न, क्या हुआ क्या प्रिंसिबल सर ने आपकी सैलरी बढ़ा दी क्या, क्या कह रहे हूँ तो फिर आप आज इतनी खुश क्यों है मैं हमेशा सही इस तरह से रहती हूँ ये, आपका प्यादा शिंचैन आ गया आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैम मैम को बाई बोलो बिटा घर जाके पेड़ खराब की दवाई ले ले लिना सुना नहीं, मैंने कहा मैम को बाई बोलो मैम आपको जो बताया, याद रहना है ठीक है, बाई बोलो बाई अब अब अंदर चलो शिंचैन माम आरे हुआ का मेरी प्यारी बेबी हिमावारी, क्यों हो रही थे? शिंचैन येस माम जाओ पहले अंदर जाओ और हाथ मुँ धोलो नहीं, ये सारे काम मैंने कली कर लिये थे दुबारा करने की कोई ज़रूरत नहीं माम सिर्फ हीमावाई सी प्यार करती है मुझसे कोई प्यार नहीं करता शिंचैन, मैं जानदा हूँ तुम दुख्य हो, पर एक ग्लास जूस तो भी सकते हो पांच सालों में काफी चीज़ें बदल गई है पर ये जूस नहीं बदला अंकल, आज राट में सिर्फ जूस पियोंगा अंकल, एक ग्लास और दी ना माँ घरा गया डैट मेरी बेटी कहा है ओ रे रे बापा ने आखो कितना मिस किया आपिस में सारे किसी दो से ही दे दोगे कि कुछ मेरे लिए भी बचाओगी ये बेकार की बाते मत करो मेरे साथ शिंचन चलो जाओ जाकर अपना स्कूल का काम करो ये तुमारे मुँपर बारां क्यों बज़े हुए है हैरी प्लीज आप शिंचन को ज़रा डाटिए जबसे वो स्कूल से आया है मेरी कोई भी बात नहीं सुन रहा है आप कुछ कही है ना शिंचन ज़रा इदर आओ मेरे पास सुना नहीं क्या तुमने मैंने कहा मेरे पास आओ मैं हिरण हूँ आखरी बार कहता हूँ इदर आओ शिंचन मैं शिंचन नहीं हाती हूँ शिंचन मेरी माम अच्छी नहीं है और डैड वो तो बिल्कुछ भी अच्छी नहीं है क्या कहा शिंचन मैं तो ठक गई हूँ इस लड़के से क्या करूँ पता नहीं कहां चला गया ये जरा इसे देखिया है रे ये शिंचन की ड्रॉइंग है ये हमारी फैमिली है वो चाहता है कि हमारी फैमिली ऐसी हो मैं सब कुछ समझ गया मिटसी जब से ही मावारी घर में आई है हम दोनों ने शिंचन के साथ धेलना बिल्कुल बंद कर दिया है ये सब कुछ शायदी से वज़ा से हुआ क्या वो चला गया शिंचन शिंचन शिरो ही मावारी का खयाल रखना हम अभी आते हैं जगह बहुत कम है शिरो मॉमा डाड कहां गए है मत बता मुझे परवा नहीं शिरो जाके मॉमा डाड को बोल दो कि अपनी प्यारी बेटी को चुप करा लें लगता है मुझे इसे चुप कराना पड़ेगा चुपो जाओ ही मावारी चुपो जाओ ही मावारी मेरी प्यारी चोटी बेहन चुपो जाओ ही मावारी अब तो रोना बंद कर दो अब तो चुपो जाओ मैं गागा की ठक गया सो जाओ सो जाओ ही मावारी सो जाओ चिंचान यह सब मामा की गलती है मेटा अगर चिंचान अपता घर नहीं आ रहा होगा तो हम लोग पुलीस को कॉल करेंगे अरे मिच्सी शर शर याओ शर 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 अपता यहीं शर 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 चुपोो जाओ शिंचे आज तुम यही पर सोना ठीक है मेरा बिजनस ट्रिप मौन की साथ सर को बहुत देर हो गई है वो क्या कर रहे हैं अगर हम इस ट्रेन से नहीं गए तो बहुत गडबड हो जाएगी पिस्टे कावा पूची मैं आ रहा हूँ अरे वास सर आ गए जल्दी आ ये ट्रेन शूट जाएगी आखर तुम कर क्या रहे हो तुम्हें एक जरूरी बिजनस ट्रिप पर जाना है भूल गए क्या? तिमारा चा करूँ मैं गूड मॉर्णिंग मिस्स नुहारा अच्छा हूँ आप इने ले कर आ गई नहीं तो आज हमारी मीटिंग तो कैंसल ही हो जाती अहाँ हाँ यही है यही है आप बहर खड़े क्या कर रहे है शिंचेन बेशक जॉब कर रहा है लेकिन है तो बच्चा ही न मेरे साथ आने से आपको प्राब्लम तो नहीं है अरे कोई प्राब्लम नहीं है मगर इसकी कोई जरूरत नहीं थी मिस्टर कावा घुची क्या आप पाँ साल के बच्चे की एकसाइटमेंट को सुल्हाल पाई नी जब भी वो कोई नई चीज देखता है तो ऐसे ही करता है इस तो माउंट फूजी है कितनी सारी बर्वे जूस कॉफी नाश्ता क्या लेंगे एक गिलास मलाईदार लस्ती है तो जल्दी मसाला मार कर दे दीजिए देखा आपने ठीक है लगता है कि आप ठीक कह रही है वैसे अच्छा ही हुआ खाना खाना आपके घर जेल सा खाना वेज हो या नौन वेज सब मिले गा यहाँ पर अभी इतनी जल्दी लंच्टाइल हो भी गया जरा बात सुनिये हमें कुछ मिरे लिए वेज फूड मैं लोगी नौन वेज खाना ठीक है हमें एक वेज और दो नौन वेज चाहिए ठीक है जी नौन वेज होगी आपके सौर पे किधाली और वेज होगी आपका 356 सर वेज खाना तो बहुत ही ज़्यादा महंगा है कंपनी का पैसा बचा कर आप अपने पास रखेंगी सर आप तो हमेशा मेरी पोल खोल लेते हैं ट्रेन यहां दो मिनट रुकेगी अरे यह तो महल है महल है सर प्लीज आराम से बैट जाएए ट्रेन में ऐसा करेंगे तो जुर्माना लग जाएगा मिस्टर कावा गुची मेरे साथ रहे करतो आप भी समझदार हो गए है यह क्या कह रहे है सर पर मिस्टर कावा गुची अब ये बात अत्पक नहीं समझे कि अपने सीनियर को नहीं डांटे है तूम मिस्टर कावा गुची सही कह रहे है वो जूनियर है लेकिन उनमें अकल तुमसे ज्यादा है समझे तूम इसलिए ज्यादा बड़ी-बड़ी बाते मत करो समझे अच्छा होगा कि तुम अपने शूज यहीं उतार लो आपने बहुत अच्छा किया कि आप हमारे साथ आगे कावा है मिस्टर कावा गुची में ठक गया है मिस्टर कावा गुची अगर आपको एतराज ना हो तो मैं जरा सेल देखकर आ जाओ मैम आप यह क्या कर रही है बस मैं यू गई और यू आई हमारे पास समय नहीं है कुछ नहीं होता कमपनी का पैसा है खर्षने दो घर का थोड़ो बहुत सामान आ जाएगा क्या ममी की शॉपिंग के लिए पैसे हमारी कमपनी देगी है सर ये तो विल्कुल गलत बात है है न निसे क्या बता ठीक है तो फिर चलिए तो ठीक है मीटिंग के बाद सेल में चली जाओंगी मतलब आप सेल में हर हाल में जाएगी देखे सर हम लोग मीटिंग वाली जगा पर पहुँच गया है ये है एक्शन फूड अच्छा अच्छा यहां की सेल्स मैनेजर बहुत ही स्ट्रिक्ट है अब तक हमारे सेल्स के लोगों ने यहां पर अपना काम बढ़ाने की बहुत कोशिश की है लेकिन उन्होंने अब तक कोई काम्याबी नहीं पाई है मतलब बोलोग हमेशे आपकी तरह हर काम में फेल होते हैं आखिर आपका मतलब क्या है सर आपको हिंदी नहीं आती क्या क्या आपसे कोई नहीं जीत सकता है पता नहीं क्यों कोई जीतना भी चाहता है अच्छा तो आप है फुटाबा कंपनी के मिस्टर कावा गुची और आप असिस्टन मानेजर नोहारा और आप इनकी मदर मगर आप लोग आज यहां क्यों है हम लोग आपके साथ अपने बिजनेस रिलेशन्स को बढ़ाने के लिए आए हैं अगर आप हमारी कंपनी के साथ बिजनेस को बढ़ा देंगी तो हम लोग बिलकर अच्छा काम कर सकते हैं वैसे भी इससे में आपने जो नया प्रोड़क्त त्यार किया है वो हमारी कंपनी को बहुत ही जादा पसंद आया है तो काम अच्छा ही होगा अगर आप हमें प्रोड़क्त बेस देंगी तो हमारे नुक्सान बहुत कम हो जाएगा जरा इसके बारे में भी सोच कर देखिए ठीक है एगरी करता हूँ इन्हें माफ कीजेगा मैं वैसे आप एगरी कर जाएं तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता है समझे हैं लेकिन क्यों सर मैं तो यह चाहूँगा कि आप भी मेरी तरह रिक्वेस्ट कीजे इनसे लेकिन मेरी परस्नालिटी कि यह साब से मुझे रिक्वेस्ट करना सूट नहीं करता न ठीक है आप जो कुछ भी कह रहे हैं इसके बारे में मैं जरूर सोचूंगी है、 क्या आप सच बोल रहे हैं? मिश्श्ट काओ गुची ने ने कहा कि यह सोचेंगी सर ये तो बहुत बुरी बात है क्या आप जानते हैं की सोचने का मतलब हमेशा नहीं होता है मिश्ट काओ गुची अब हमें हमारा ट्रम्प कारण बाहर निकाला होगा क्या, आपका मतलब है कि हाँ, क्या आपको प्लान समझ में आ गया है मैं समझ गया सर ठीक है माडम, क्यो ना आप हमारे साथ चल के साथ में खाना खा लें, हम लोगों को बहुत अच्छा लगेगा आप हमारे साथ चलेंगी तो हमारी दोस्ते बढ़ेगी ना और इससे बिजनेस भी बहुत बढ़ेगा, क्यों? एक मिनट रुको, यही सब क्या हो रहा है देखें, जिनर की मदद से कामियाभी हासल करना अच्छी बात नहीं है आपको अपनी काबलियत के बल पर ही कामियाभी हासल करनी होगी समझे? यह तो बिजनेस का तरीका होता है न? हाँ, हाँ, माम ने बिल्कुल सही कहा ये मैं तुम्हें बता रही थी ओ, आपने बिल्कुल सही कहा मैडम अब तक बहुत सारी कंपनीज ने अपलाई किया है और सभी कंपनीज यही सोचती है कि अगर वो मुझे पार्टी देंगी तो उन्हें सफलता मिल जाएगी वो लोग ठीक सोचती है तुम्हें ऐसा नहीं कहना चाहिए एक बात बताना चाहूंगी हमारी कंपनी को इन पर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है लेकिन आप पर है हमारी कंपनी ये डील आपको ही देगी जैसे मैंने सोचता तो इसका मतलब ये हुआ कि आप अपनी मम्मी को इसी वज़े से साथ मिलाए थे नहीं नहीं तो इस खुशी के मौके पर मैं आपको डिनर के लिए इन्वाइट करती हूँ नहीं नहीं हमें डिनर पर नहीं जाना है विलफुल क्यों रही यह थे हम??? बहुत टेस्टी है ये तो इत्ता टेस्टी कहना कहलाने के लिए आपका बहुत बहुत ञुत शुक्तवि आ मुझे पता था आपको खुआना पसंद आएगा ला जवाब है हाँ तो मिस्टर कावा कुची आपको एक पार्टी कैसे लगी माडम वो दरहसल लगता है आपको मज़ा नहीं आया हाँ नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है चिंता मत करो ये तो बस एक छोटी से शिरुवात थी इसके बाद तो एक बहुत बड़ी पार्टी होने वाली है सर एक बात कहूँ हाँ बोल ये अब हम लोग एक बहुत बड़ी पार्टी की उमीद कर सकते हैं क्यों ये क्या हो रहा है अरे मैं क्यों छोड़िये इसे माडम कैसी लगी ये सेल आपको बहुत ही बड़ी आलगी मैं हमेशा ऐसी डील पसंद करती हूँ जहां तीन गुणा ज्यादा फाइदा हो मैं तयार हूँ अरे अरे जोड़िये मुझे इसे मैंने क्या का अरे इसे मैं लोगी